दोस्तों, तैयारी हमेशा जीत की करनी चाहिए, हार की तो सोचनी भी नहीं चाहिए। आज शुरुआत करेंगे मॉक टेस्ट नंबर नाइन का, जहां पे हम लेकर आते हैं रोज शाम को आठ बजे हंड्रेड क्वेश्चन का सिनारियो, जहां पे आप भी अपना स्कोर साझा करें हमारे साथ वीडियो के अंत में। जी हाँ, कितना स्कोर कर पा रहे हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। और बिहार दरोगा के प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी करने वाले उन सभी अभ्यर्थियों का एक बार फिर से स्वागत है इस फ्री टेस्ट में। बुक लिस्ट के बारे में मैं रोज बता रहा हूँ, जिनको बुक लेना है वो लीजिए। लूसेंट का सब्जेक्टिव प्रतियोगिता दर्पण पढ़िए करंट के लिए, स्पीडी पढ़ सकते हैं करंट के लिए, साइंस के लिए रेलवे का आप लोग स्पीडी पढ़ सकते हैं, रेलवे वाला वो इंपॉर्टेंट है, वहां से क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में। बाकी जो टेस्ट है हम आप तक साझा कर रहे हैं अलग अलग मैगजीन के द्वारा, जो भी हम आप तक पहुंचा रहे हैं सारे क्वेश्चन सिनारियो। चलिए रोज शाम को जुड़िएगा हमारे साथ इस वीडियो सिनारियो में। दोस्तों, पहले क्वेश्चन पे चलने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको जा सके। बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। और संडे को आप लोगों को इन सब का pdf भी दे दिया जाएगा। तो pdf कहाँ मिलेगा? चैनल पे जाएंगे, चैनल पे जाते ही अबाउट वाले सेक्शन पे जाएंगे और नीचे जैसे ही आएंगे आप यहाँ पे, और यहाँ से आप देख सकेंगे दोस्तों एक टेलीग्राम का लिंक भी दिया गया है। तो टेलीग्राम के लिंक को यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा और ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों। जी हाँ, या तो आप टेलीग्राम पे जाके वहाँ पे सर्च कर लीजिएगा YT Education. तो दोस्तों पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं और क्वेश्चन का सिनारियो आपके सामने आ चुका है, आंसर देने का प्रयास करेंगे। जी हाँ, शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है कि ल्यूकेमिया एक प्रकार का कैंसर है जिससे असाधारण बढ़ोतरी होती है। दोस्तों ये किस तरह का कैंसर है बताइए? बिल्कुल, ये श्वेत रक्त कोशिकाओं में होने वाला एक कैंसर है दोस्तों, जिससे कि श्वेत रक्त कणिकाओं की संख्या में असामान्य वृद्धि होते रहती है। डी हमारा उत्तर हो जाएगा। सवाल नंबर दो पे चलते हैं दोस्तों, आंसर करेंगे। निम्नलिखित में से कौन अर्धचालक है? बिल्कुल आंसर हमारा डी हो जाएगा, जर्मेनियम जो है दोस्तों यहाँ पे अर्धचालक है। हर सवाल के जवाब देने के लिए दो सेकंड का समय दूंगा। और सुबह का जो भी छात्र करंट अफेयर अटेंड नहीं कर रहा है वो बहुत मिस कर रहा है, क्योंकि करंट अफेयर का टॉपिक जो है मैं वहीं पे सारा दे रहा हूं आप लोग को। जी हाँ, जहां पे 2020 का पूरा करंट अफेयर कवर होगा। दिसंबर खत्म कर चुका हूं, नवंबर भी आज खत्म हो जाएगा, यानी कि कल सुबह तक। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों तीन पे। निम्नलिखित युग्मों में कौन सुमेलित नहीं है? नहीं बोल दिया गया है, ध्यान देंगे। तो रेयान को यहाँ पे संबंधित किया गया है रूपांतरित स्टार्च के साथ, जो कि यहाँ पे गलत यहाँ पे सुमेलन होता है दोस्तों इसका। रेयान जो है दोस्तों एक पुनर्जीवित सेलुलोज है, जहाँ पे सेलुलोज से ये निर्मित होता है एक तंतु, और क्योंकि इसका उत्पादन जो है वो प्राकृतिक रूप में होता है और इससे जो मिलने जुलने वाली लगभग जो बहुलक होती हैं उससे किया जाता है दोस्तों। तो यहाँ पे आंसर इस रूपांतरित स्टार्च कर दिया गया है, जो कि गलत है।
सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे चार पे। किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब, किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई क्या होनी चाहिए? बिल्कुल आंसर करेंगे बी, जिनका उत्तर आ रहा है व्यक्ति की ऊंचाई की जस्ट आधी होनी चाहिए। क्योंकि आप सभी को पता है कि न्यूनतम हाइट क्या होगी वहां पे, एच बाई टू हो जाएगी। ठीक है, अगले सवाल पे चलते हैं, सवाल नंबर पांच पे। दोस्तों बच्चों में प्रोटीन की न्यूनतम, जो न्यूनतम के कारण जो रोग होते हैं वो कौन सा है, मतलब किसके कारण वो कमी से, किसके कमी से ये रोग होते हैं? प्रोटीन की न्यूनतमता से, यानी कि जो प्रोटीन की कमी होगी तो ये कौन से इसमें से रोग होंगे? जी हाँ दोस्तों, आंसर कर लेंगे, इट्स अ मैरास्म। नोट कर सकते हैं, आंसर हमारा ए हो जाएगा, इज द राइट आंसर. अगले सवाल पे चलते हैं, सवाल नंबर छह पे। प्राकृतिक रबर का किसका बहुलक है? प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? ये क्वेश्चन बता चुका हूं और ये बिहार दरोगा में इस बार पूछा भी गया था, तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बिहार एसआई के लिए। जो भी एक्सपेक्टेड और यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आर लेकर आ रहे हैं, जो भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज लेकर आ रहे हैं, मॉक टेस्ट लेकर आ रहे हैं, इन सभी को आप लोग रोज देखेंगे और रोज इसका आंसर करेंगे ताकि चीज़ें याद हो जाएं आपको। इतना ज़्यादा पढ़ लें आप कि रिपीटेशन भी आए तो क्वेश्चन का आंसर आप करके आएँ, घबराएं नहीं। बिल्कुल यहाँ पे इनका उत्तर ए आ रहा है दोस्तों, आइसोप्रीन का बहुलक है, बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं। सवाल नंबर सेवन पे चलते हैं। सौर ऊर्जा एटीपी बदलती है, सौर ऊर्जा एटीपी बदलती है, किसमें बदलती है भाई? तो क्लोरोप्लास्ट में। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को पता होगा कि सौर ऊर्जा से ये जो जीवों का शरीर होता है वो अरबों कोशिकाओं से निर्मित होता है और इन कोशिकाओं में अनेक कोशिका अंग भी होते हैं, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, क्लोरोप्लास्ट, ये सारे इसके अंग होते हैं। तो इसमें से दोस्तों एटीपी जो है बदलता है, यानी कि जो सौर ऊर्जा से वो हमें क्लोरोप्लास्ट से संभव हो पाता है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों आठ पे। विद्युत मोटर में क्या हो जाता है? जल्दी से बताएंगे, चार ऑप्शन आपके सामने हैं। विद्युत मोटर द्वारा दोस्तों विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलते हैं, तो जिनका उत्तर सी आ रहा है उत्तर सही कर लेंगे, इज द राइट आंसर. देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन स्तन ग्रंथियों में से दूध का स्राव होने में भूमिका निभाता है? जी हाँ दोस्तों, देखिए दूध का स्राव होने से ये भूमिका निभाता है दोस्तों। आंसर कर लेंगे नाइन का, it's a D, oxytocin. Note कर सकते हैं दोस्तों, ऑक्सीटोसिन जो है स्तन ग्रंथियों की दुग्ध से संबंधित है दोस्तों। अच्छा, एक क्वेश्चन है कि थायरॉक्सिन जो होता है वो किसका, उसका कार्य क्या है एक्चुअली? तो मेटाबॉलिज्म को, मेटाबॉलिज्म को जो नियंत्रण करना थायरॉक्सिन का काम है।
ठीक है, अगर ये प्रोजेस्ट्रॉन पूछ दे अगर, तो इसका कार्य क्या होगा? तो मादा की माहवारी की नियंत्रण करता है ये प्रोजेस्ट्रॉन। ये सवाल पूछा गया था बीपीएससी में, ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दस की तरफ दोस्तों, डीएए को किसके अंतःपात्र में बनाया गया? आंसर करेंगे दोस्तों, एक्चुअली ये डीएनए है, नॉट डीएए है, इसको थोड़ा सा आप लोग सुधारिए, है ना, यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट है। डीएनए को किसे अंतःपात्र में बनाया है? आंसर कर लेंगे Arthur Kornberg is the right answer. जी हाँ दोस्तों, आंसर क्या कर लेंगे, आर्थर कोनरबर्ग से संबंधित है डीएनए। तथा रॉबर्ट हुक जो है वो कोशिका की खोज किए थे। ये भी आपको बता दें कि रॉबर्ट हुक जो है वो कोशिका का खोज किए थे। चलिए सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों इलेवन पे। दोस्तों भ्रूण जो है किस में मिलता है? फूल में, पर्ण में, बीज में या कली में? तो आंसर कर लेंगे दोस्तों इट्स ए फूल में मिलता है दोस्तों, सॉरी माफ करेंगे, इट्स सी बीज में मिलता है दोस्तों। आंसर हमारा सी हो जाएगा यहाँ पे। भ्रूण जो है हमें ये कहाँ मिलता है? तो ये हमें मिलता है दोस्तों इट्स बीज, C is the right answer. जी हाँ दोस्तों, आंसर हमारा सी हो जाएगा। सवाल नंबर बारह पे चलते हैं, त्रिआबंध किस में होता है? चलिए थ्री बॉन्डिंग किस में होती है दोस्तों? चार ऑप्शन है, आंसर यहाँ पे करके जाएंगे। एसिटिलीन में होता है, बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों। और आपको बता दें कि इसकी खोज अमेरिकी वैज्ञानिक विल्सन ने किया है। ये क्वेश्चन पूछा गया है अभी बिहार दरोगा में। सवाल नंबर तेरह पे चलते हैं, मलेरिया कौन से मच्छर के काटने से होता है दोस्तों? मलेरिया जो रोग है दोस्तों मादा एनोफिलीज मच्छर के काटने से होता है। C is the right answer दोस्तों, यहाँ पे आंसर कर लेंगे। जी हाँ, और ये मलेरिया जो होता है दोस्तों रक्त में प्लाज्मोडियम नामक एक प्रोटोजोआ जो होता है परजीवी को संक्रमित कर देता है। ठीक है, आंसर क्या याद रखेंगे। सवाल नंबर यहाँ पे देखिए पैरासाइट वाले मच्छर लिखा गया है, ठीक है, तो ये यानी एनोफिलीज मच्छर जो होता है उसको भी कहते हैं। सवाल नंबर चलते हैं फोर्टीन पे, किस यौगिक का अणु सहित चालीस है? देखिए NaCl जो है दोस्तों इसका अगर अणु सहित देखें तो यहाँ पे दोस्तों तेईस आपका सोडियम का और पैंतीस दशमलव पाँच जो है वो आपका किसका हो जाता है तो क्लो-, क्लोरीन का, तो ये हो जाएगा दोस्तों अंठावन दशमलव पाँच। वहीं पे अगर हम बात कर ले दोस्तों NaOH की, तो NaOH का हो जाएगा Na का तेईस, ठीक है, और OH, O का सोलह यानी कि O का सोलह, सोलह और H का एक हो जाएगा, तो इसको जोड़िएगा तो ये हो जाएगा चालीस। अच्छा, यहाँ पे जो अणुसंहित है यानी कि ये NaOH का होगा चालीस, याद रखेंगे, B is the right answer. सवाल नंबर दोस्तों प-, पंद्रह पे चलते हैं, मानव के कायिक कोशिका में गुणसूत्र होते हैं, कितने होते हैं भाई?
जी हाँ दोस्तों, आंसर कर लेंगे सी 46 होते हैं। प्रत्येक जाति के जीवधारियों में सभी कोशिकाओं के केंद्रक जो होते हैं वो गुणसूत्र ही होते हैं, याद रखिएगा। सवाल नंबर 16 पे चलते हैं, फटाफट आंसर करेंगे। लगातार ऐसे क्यूज आप तक हम पहुंचा रहे हैं अपने इस चैनल के माध्यम से, तो चैनल पे बने रहिए, अपने दोस्तों के ग्रुप में शेयर करें, खासकर ऐसे दोस्तों के जो कि दूर दराज के गांव में रहकर भी अपनी तैयारी को अंजाम दे रहे हैं। जी हाँ, बेफिक्र होकर कि उनका कभी भी एग्ज़ाम होगा, इसलिए वो एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। इनफैक्ट वो उनको डर नहीं है कि पेपर आउट होगा या पेपर लीक होगा। ऐसे छात्रों से हम मिले इस बार, उनको कोई डर नहीं होता है कि पेपर लीक आउट। वो मान के चलते हैं कि 40 से 50% सीट बिक चुकी रहती है, वो सिर्फ जो बचे हुए सीट है उसके लिए फाइट करते हैं। यानी उनका कहना है कि अगर 1000 वैकेंसी है तो हम 500 की सीट पे लड़ेंगे, अगर 200 की वैकेंसी है तो 100 सीट पे लड़ेंगे, लेकिन हमारा जो सीट होगा वो जो साफ़ सुथरा होगा उसमें लड़ेंगे। तो आप लोग भी उसी तरह लड़िए, घर बैठे तैयारी कीजिए, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। अभी इतना सारा चीज़ आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा कि आप लोग अपनी तैयारी में जी हाँ परिपूर्ण हो जाएंगे। तो यहाँ पे 16 का आंसर जो छात्र ए कर रहा है वही उत्तर सही कर रहा है दोस्तों। जी हाँ, निम्नलिखित में से कौन शुक्ल यजुर्वेद की संहिता से संबंधित है? तो वाज वाजसने वाजसनेम नोट्स कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों ये वेदों के बारे में है और आपको बता दें कि वेदों की संख्या चार होती हैं और ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, ठीक है। तो वहाँ से ये जुड़ा है सवाल, ठीक है। तो याद ध्यान रखेंगे जो भी संहिता है वो कृष्ण यजुर्वेदी शाखा से संबंधित होती हैं, ठीक है। तैत्तिरीय ब्राह्मण, मैत्रिणी, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी होगी जब आप वेद पढ़ेंगे तो ये सारी चीज़ें, ठीक है। चलिए सवाल नंबर चलते हैं सत्रह की तरफ दोस्तों। यहाँ पे तेरह सौ तीस में काकतीय शासकों की सेना ने निम्नलिखित में से किसका सेना को वारंगल में परास्त किया? अब ये देखिए क्वेश्चन जो है निकाला गया है एनसीईआरटी से। अब ये क्वेश्चन हो सकता है कि एग्जाम में पूछ दिया जाए पेपर को टफ करने के लिए, ठीक है, लेकिन ध्यान रखिएगा, घबराइएगा मत, मैं आपको सारा चीज़ बता रहा हूँ। यहाँ पे दोस्तों तेरह सौ तीस का बात होगा जब, तो उस समय ध्यान रखिएगा कौन सा राजा, अलाउद्दीन खिलजी। जी हाँ, अलाउद्दीन खिलजी के समय सबसे पहला आक्रमण हुआ था तेरह सौ तीन में, ठीक है। तेरह सौ तीन है ये एक्चुअली, तेरह सौ तीस लिख दिया गया है, माफ़ करेंगे, ये तेरह सौ तीन होगा यहाँ पर, ठीक है, तेरह सौ तीन में। और ये तेलंगाना पर अपना विजय हासिल किए थे दोस्तों, ठीक है। परंतु फखरुद्दीन जुन्ना और नसरल खान के भतीजे मलिक छज्जू के नेतृत्व में बंगाल और उड़ीसा मार्ग से ये अपना आक्रमण विफल हो कर चुके थे। तो अलाउद्दीन खिलजी यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, जो कि वारंगल में परास्त किया था इनको। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों अठारह पे।
सर्ग, प्रतिसर्ग, वंश और मनवंतर और वंशानुचरित ये संकेतक हैं किसके? अभी देखिए मैंने आपको एक चीज़ बताया कि आपको वेद पुराण वगैरह सब कुछ एक एक टॉपिक जो है चैप्टर का वो पढ़ना पड़ेगा, वो सिर्फ सब्जेक्टिव बुक आपके लुसेंट से मिल पाएगा। दोस्तों ये क्वेश्चन लुसेंट का है और ये पूछा गया है सर्ग, प्रतिसर्ग, वंश और मनवंतर और वंशानुचरित संकेतक जो हैं ये आपके पुराणों से है। B is the right answer, note कर सकते हैं। सवाल नंबर उन्नीस पे चलते हैं। सुप्रसिद्ध मध्यकालीन संत शंकरदेव संबंधित हैं। जी हाँ दोस्तों, किससे संबंधित हैं? शंकरदेव संबंधित हैं दोस्तों, याद रखिएगा। एक तो इनका समय काल अगर पूछ देवे तो बताइएगा चौदह सौ उनचास से लेकर जी हाँ पंद्रह सौ अड़सठ तक का है, वन फाइव सिक्स एट है। जी हाँ दोस्तों, चौदह सौ उनचास से लेकर पंद्रह सौ अड़सठ तक का है। आंसर हमारा याद रखिएगा वैष्णव संप्रदाय से ये संबंधित हैं। सवाल नंबर चलते हैं बीस की तरफ। निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें अशोक का, जी हाँ दोस्तों, नामोल्लेख हुआ है? तो नामोल्लेख हुआ है दोस्तों, यानी कि नाम का उल्लेख हुआ है, तो ये कीजिएगा गुर्जरा में। जी हाँ, अशोक जो है दक्षिण भारत में प्राप्त यहाँ पे मास्की और गुर्जरा अभिलेखों में यहाँ पे इनके नाम देखे जाते हैं। पुराणों में भी अशोक का वर्णन यहाँ पे किया गया है। चलिए सवाल नंबर चलते हैं इक्कीस पे। औरंगजेब ने किसको सहीबता उज जमानी की उपाधि प्रदान की थी? औरंगजेब ने, जी हाँ दोस्तों, किसको? तो जहां आरा को। नोट कर सकते हैं, C is the right answer. जी हाँ दोस्तों, जहां आरा को ये उपाधि दी थी, सहीबता उज जमानी। सवाल नंबर बाईस पे चलते हैं। महात्मा गांधी के साथ निम्न निम्न में से, एक मिनट यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा मिसप्रिंट है यहाँ पे कुछ, ठीक है। तो यहाँ महात्मा गांधी के साथ कौन से मुसलमानों में से किसने बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाई थी? तो किस मुसलमान के बारे में पूछा गया है, ठीक है, जिसने कि बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाई थी। तो ये तो मैं कल भी क्वेश्चन बता चुका हूँ दोस्तों। ये हैं दोस्तों इट्स ए शौकत अली, जो थे एक मुसलमान थे जिन्होंने बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाई थी। किसके साथ? तो महात्मा गांधी के साथ। सवाल नंबर तेईस पे चलते हैं। अपने शिलालेखों में अशोक सामान्यतः किस नाम से जाने जाते हैं? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों Priyadarshi, B is the right answer. Note कर सकते हैं दोस्तों, प्रियदर्शी के नाम से भी जाने गए हैं अशोक। सवाल नंबर चौबीस पर चलते हैं। अफगानिस्तान के प्रति आक्रामक नीति किस वायसराय ने अपनाई थी? फटाफट आंसर करेंगे, ज़्यादा भी आप लोग चैटिंग नहीं करें यहाँ पे, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देंगे, और जी वीडियो में बनते से ही वीडियो को एक बार लाइक करेंगे, सिर्फ एक बार। ओके ओके, तो अफगानिस्तान के प्रति आक्रामक नीति किस वायसराय ने अपनाई थी? एग्जैक्टली याद रखिएगा लॉर्ड लिटल। आंसर हमारा बी हो जाएगा दोस्तों। सवाल नंबर चलते हैं पच्चीस की तरफ। भारत में पशुपालन एवं कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं।
जल्दी से आंसर कर लेंगे। भारत में पशुपालन और कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य हमें पाकिस्तान के बलूचिस्तान से प्राप्त हुए हैं दोस्तों, और वो क्षेत्र कौन सा है? तो मेहरगढ़। याद रखेंगे दोस्तों, D is the right answer, Mehrgarh, जो कि मेहरगढ़ के समीप में है। ओके, सवाल नंबर चलते हैं 26 की तरफ। दोस्तों, इनमें से किसने सर्वप्रथम व्यापक पैमाने पर स्वर्ण मुद्रा का प्रचलन किया है? जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों। आज का ये सिनारियो यहाँ पे जो दिया जा रहा है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे के सारे पेपर को जी हाँ मॉडरेट टू हाई लेवल ले जा सकता है। आंसर सी कर लेंगे दोस्तों, यहाँ पे किड फेसेस नोट कर सकते हैं, C is the right answer. सवाल नंबर 27 पे चलते हैं। त्रिपिटक किसका धार्मिक पुस्तक है? त्रिपिटक जो है दोस्तों बौद्ध धर्म का एक, जी हाँ क्या आंसर कर लेंगे, डी हमारा उत्तर हो जाएगा, धार्मिक पुस्तक है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 28 की तरफ। सन 1921 का मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? सन 1921 का मोपला विद्रोह युद्ध कहाँ हुआ था? बिल्कुल केरल में हुआ था। बी हमारा उत्तर होगा दोस्तों, इज द राइट आंसर. दोस्तों नोट कर लेंगे, Kerala is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं 29 पे। इनमें से कौन सा कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों, वेवेल जो थे वो कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे, नहीं बोला गया है इसलिए हमारा आंसर बी हो जाएगा। सवाल नंबर चलते हैं 30 पे। किस प्रकार की भूमि को अप्रहत कहा जाता है? किस प्रकार की भूमि को अप्रहत कहा जाता है? जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों। बिल्कुल बिना जोती हुई जंगली भूमि को हम लोग अप्रहत कहते हैं दोस्तों। A is the right answer, note कर सकते हैं। सवाल नंबर 31 पे चलते हैं दोस्तों। सुरेंद्रनाथ बनर्जी को किस वर्ष भारतीय सिविल सर्विस से हटाया गया? सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के एक बहुत बड़े प्रणेता थे और उनको दो बार आईएएस, जी हाँ दोस्तों आईसीएस की परीक्षा उत्तीर्ण की थी और उन्होंने पहली बार अठारह सौ छियानवे ईस्वी में परीक्षा उत्तीर्ण करके, लेकिन उम्र का विवाद होने के चलते उनको शामिल नहीं किया गया। दूसरी बार 1871 में परीक्षा उत्तीर्ण की, लेकिन भारतीय राजनीति को समर्थन करने के कारण उनको यहाँ से बाहर किया गया। उसके बाद 1874 में उन्होंने आईसीएस की एग्ज़ाम दिए और उन्हों उनको वहाँ से हटा दिया गया। जी हाँ दोस्तों, अयोग्य मान के हटा दिया गया, उनका पेपर उनको फेल कर दिया गया। तो यहाँ पे आंसर कर लेंगे दोस्तों, इट्स ए, ठीक है, 1874 में उनको हटा दिया गया था। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 32 का आंसर करेंगे। अखिल भारतीय फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना के लिए सुभाष चंद्र बोस ने से कौन जुड़े और आईएनए आंदोलन के साथ भी जुड़े थे? वो सुभाष चंद्र बोस के साथ भी जुड़े थे और आईएनए आंदोलन के साथ भी जुड़े थे। देखिए ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए अखिल भारतीय जो फॉरवर्ड ब्लॉक हुआ करता है उसकी स्थापना तथा आईएनए आंदोलन से जुड़ने वाले व्यक्ति कौन थे?
कौन थे? तो शीलभद्र पाजी थे, ठीक है, शीलभद्र पाजी थे। तो आंसर यहाँ पे तो सी कर लीजिएगा, ठीक है। लेकिन जयप्रकाश नारायण का संबंध जो है वो गांधीवादी आंदोलन से है, यहाँ पे इसको टिक मत कर दीजिए, ये आंसर बहुत कंफ्यूज करता है आपका, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सक्रिय भी थे। तो शीलभद्र पाजी है ना, ये है, याजी नहीं है, पाजी है। C is the right answer. सवाल नंबर तैंतीस, हर्षवर्धन के शासनकाल में किस चीनी यात्री को भारत की यात्रा किया था? तो ये तो क्वेश्चन बहुत बार आप लोग आंसर कर चुके होंगे, सही से उत्तर भी कर रहे होंगे अब तो इसका। बिल्कुल हेनसोंग जो है दोस्तों यहाँ पे भारत में बुद्ध बौद्ध धर्मों के ग्रंथों के अध्ययन करने के लिए तीर्थ स्थलों के दर्शन करने के उद्देश्य से बौद्ध भिक्षुक बनकर चीन की चीनी यात्री हेनसोंग ने हर्षवर्धन के समय भारत की यात्रा की थी। हेनसोंग ने। आंसर क्या कर लेंगे? B is the right answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे चौंतीस पे, बंग भंग के बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ? जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे, बंग भंग के बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ है? तो चौंतीस का उत्तर बी कर लेंगे, स्वदेशी आंदोलन इज द राइट आंसर. जी हाँ दोस्तों, 1905 का आपको बंगाल विभाजन याद होगा, और आपको 1905 में जब बंगाल विभाजन हुआ जिसके चलते जो गोपाल कृष्ण गोखले थे वो स्वदेशी आंदोलन पे उतर आए, और जो बंग भंग की ये आंदोलन था ये एक स्वदेशी आंदोलन ही था, ठीक है, तो इसको आप ध्यान रखेंगे। Act nine zero nine zero four उन्नीस सौ चार का एक्ट, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम, इसके जुड़ाव था इसका स्वदेशी आंदोलन से भी। सवाल नंबर चलते हैं पैंतीस की तरफ, भारत का प्रथम वायसराय कौन था? भारत का प्रथम वायसराय कौन था? It's a D, Lord Canning is the right answer. D उत्तर हो जाएगा हमारा। सवाल नंबर चलते हैं छत्तीस पे दोस्तों, निम्नलिखित राज्यों में कौन इलायची एवं काली मिर्च के लिए सबसे बड़ा उत्पादक है? बिल्कुल आंसर कर लेंगे, C is the right answer, Kerala. जी हम मसालों के लिए सबसे विख्यात। सवाल नंबर चलते हैं थर्टी सेवन पे, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों। देखिए सिमलीपा राष्ट्रीय उद्यान को मध्य प्रदेश में भेज दिया गया है, जबकि ये उड़ीसा राज्य का है। सिमलीपा राष्ट्रीय उद्यान जो है ये उड़ीसा का है, यहाँ पे मध्य प्रदेश पे टिक लगा हुआ है, तो ये गलत हो जाएगा, डी हमारा उत्तर हो जाएगा दोस्तों। ये स्टैटिक जीके का पार्ट है, ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर थर्टी एट, निम्नलिखित ग्रहों में कौन सा जीव है जो कि अस्तित्व के लिए उपयुक्त हो सकता है? देखिए अगर हम बात करें साइंस की और साइंस जनरल की, तो नेचर में जो भी प्रकाशित है एक अध्ययन के अनुसार बताया गया नासा के वैज्ञानिकों ने कि मंगल ग्रह की सतह पर जो नीचे लवणीय जल में ऑक्सीजन की उपस्थिति हमका हमें प्रमाण मिला है, तो ये मंगल ग्रह है जहाँ पे जीवन का अस्तित्व बन सकता है। सवाल नंबर उनचालीस पे चलते हैं, सूर्य के प्रकाश से पराबैंगनी विकिरण अभिक्रिया निम्न में से क्या पैदा करती है? थर्टी नाइन का आंसर करेंगे दोस्तों सी, ओजोन।
आंसर सी कर लेंगे। सवाल नंबर फोर्टी पे चलते हैं। भारत का सर्वाधिक गहराई वाला बंदरगाह कौन है? भारत का सर्वाधिक गहराई वाला बंदरगाह कौन है? Exactly C is the right answer, Paradip is the right answer. देखिए सवाल बनाते समय थोड़ा ध्यान दीजिएगा, टेस्ट आप लोग यहाँ पे देते हैं, ठीक है, पढ़ने की चीज़ें जो है आपको खुद से करनी है। जी हाँ, मैं आपको बुक बता चुका हूँ, लूसेंट उठाइए, सब्जेक्टिव पढ़िए। यहाँ पे अगर करंट की चर्चा करें तो सबसे बेस्ट प्रतियोगिता दर्पण है, उससे बेस्ट कुछ नहीं। क्यूज अगर देखना है तो स्पीडी देख सकते हैं, ठीक है। एडुटेरिया का भी बुक आता है करंट अफेयर का, वो देख सकते हैं, वहाँ से क्वेश्चन बहुत आए हैं इस बार बिहार दरोगा में, मेंस में भी, और यहाँ पे आपको इनफैक्ट बीपीएससी प्री में भी, तो उसको देख सकते हैं आप लोग करंट के लिए भी। वैसे मैं एडुटेरिया का भी आपको क्वेश्चन आर कराऊंगा, ठीक है, इसलिए आप लोग बिल्कुल घबराएंगे नहीं। जो पुस्तक अच्छी है भाई, अच्छी बोलनी पड़ेगी, क्योंकि कहीं ना कहीं तो उस पर काम किया गया है अच्छे से। लाल सागर एक उदाहरण है, जी हाँ दोस्तों, लाल सागर एक उदाहरण है दोस्तों, सी अक्षय द्रोण का, C is the right answer. चलिए अगले सवाल पे चलते हैं, बयालीस पे। भोपाल गैस दुर्घटना का कारण क्या था? भोपाल गैस दुर्घटना का कारण क्या था? आंसर ए कर लेंगे, मिथाइल आइसोसाइनाइड का रिसाव होना। आंसर हमारा ए हो जाएगा दोस्तों, जो कि तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी, डेट याद रखिएगा, ये बहुत ही खतरनाक दिन था मध्य प्रदेश के लिए। सवाल नंबर चलते हैं फोर्टी थ्री पे। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? आंसर करेंगे दोस्तों, it's a B is the right answer, Bora, जो कि पोलैंड से इसको सुमेलित किया गया है। अब आपको बता दें दोस्तों यहाँ पे कि जो, जो भी हमारा मिस्ट्रल ठंडी ध्रुव होता है, ये हवा के जो कि रूम सागर है ना, रूम सागर के उत्तरी पश्चिम भाग से तथा स्पेन और फ्रांस के प्रभावित होता करता है। तो ठंडी हवा दक्षिण फ्रांस के रोन घाटी से चलती है, ना कि राइन घाटी से। तो जो बोरा है वो एक शुष्क तथा ठंडी हवा वाला जगह है, तो पोलैंड यहाँ पर लिख दिया गया है, जबकि ये गलत होगा दोस्तों, ठीक है ना। ये जो है राइन घाटी से होता है, तो यहाँ पे आप सही लिखते हैं इसको, ठीक है, तो ये यहाँ पे गलत उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए सवाल नंबर चलते हैं, इट्स फोर्टी फोर. आंसर करेंगे दोस्तों, थोड़ा सा जूम आउट कर लीजिए। ओके, यहाँ पे आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर का। निम्नलिखित में भारतीय संविधान कांग्रेस किस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था कि गांधी मर सकता है परंतु गांधीवाद हमेशा बना रहेगा? एग्जैक्टली आंसर डी कर लेंगे, कराची अधिवेशन 1931। दोस्तों आज के सिनारियो में हम लोग यहाँ पे सिर्फ 50 प्रश्न देखने वाले हैं, ठीक है। कल हम लोग इसका जो वीडियो होगा वो 50 क्वेश्चन का भी वो लेकर आएंगे, सौ क्वेश्चन का है वो लेकर आएंगे, ठीक है। लेकिन आज के सिनारियो में 50 क्वेश्चन का ही सिनारियो रहेगा, ठीक है। और ये रात में अगर आप जगे रहेंगे तो मैं इसको अपलोड कर दूंगा, आप लोग उसको देख भी लीजिएगा, ठीक है। बाकी 50 क्वेश्चन का, लेकिन अभी के लिए यह 50 क्वेश्चन का ही सेट यहाँ पे है।
चलिए तो आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। सवाल नंबर 45, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान स्थापित है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान स्थापित है दोस्तों ए करनाल में। आंसर हमारा ए हो जाएगा। 1989, यह इसमें डीम्ड विश्वविद्यालय की दर्जा भी इसको दिया गया था 89 में, याद रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं, आंसर क्या कर लेंगे यहाँ पे दोस्तों, ए करनाल में है। सवाल नंबर 46, वायुमंडल के अभिलेख मंडलों को उनके पृथ्वी के धरातल से बढ़ती दूरी के अनुक्रम में जो भी व्यवस्थित कीजिए ताकि नीचे दिए गए कूट का उत्तर सही मिल सके। तो आप लोगों को मैं ये करा चुका हूँ भाई। क्षोभ मंडल सबसे पहले होगा, उसके बाद समताप मंडल, उसके बाद दोस्तों ओजोन मंडल, ओजोन मंडल तो नहीं है यहाँ पे दिया गया, आयन मंडल है वो भी नहीं दिया गया है, बाह्य मंडल वो भी नहीं दिया गया है। तो यहाँ पे जो उत्तर होगा आपका दोस्तों, ये हम नीचे चलेंगे और इसको सुमिलित करेंगे। देखिए 2 3 4 1 जो है आपका उत्तर सही होगा, 2 3 4 और 1, ठीक है, ये आपका उत्तर सही होगा। तो यहाँ पे आप उत्तर क्या कर लेंगे, डी कर लीजिएगा, इज़ द राइट आंसर. सवाल नंबर 47, भारत की निम्नलिखित झीलों में से कौन जम्मू और कश्मीर में अवस्थित है? देखिए झील से जो कनेक्शन है आपका ये है सी से, यानी कि अंचार झील को, ठीक है, ये कश्मीर में है, याद रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं यहाँ पे दोस्तों 48 पे, भारत के निम्नलिखित तटों में से कौन कृष्णा डेल्टा और कैप कमोरिन के मध्य स्थित है? बिल्कुल आंसर यहाँ पे ए कर लीजिएगा, कोरोमंडल तट is the right answer, Coromandel तट इज द राइट आंसर. चलिए दोस्तों आंसर करेंगे 49 का, निम्नलिखित में से किसको पर्ल ऑफ साइबेरिया कहा गया है? जल्दी से आंसर कर लेंगे। विश्व का सर्वाधिक गहरा झील रशिया के साइबेरिया क्षेत्र में है। आंसर ए कर लेंगे, बैकाल झील, नोट कर सकते हैं, A is the right answer. सवाल नंबर 50 जो कि अभी के लिए आखिरी प्रश्न होगा, जलवायु परिवर्तन का कारण क्या है? आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा, ये तीनों ही इसके लिए उत्तरदायी होते हैं, ग्रीन हाउस, ओजोन और प्रदूषण। दोस्तों आज के सिनेरियो में 50 क्वेश्चन इसलिए कि बाकी 50 क्वेश्चन जो है हम आप तक साझा कर देंगे और कल 100 क्वेश्चन के साथ हम क्विज अटेंड करेंगे। क्योंकि हम लोग लाइव आने का कुछ प्रयास कर रहे हैं, टेक्निकल कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो उसको देखना है, इसलिए आज का सेट जो है 50 क्वेश्चन के साथ आपको दिया गया है। आज जो आप लोगों को सुबह का बिहार पुलिस का भी सेट नहीं मिल पाया है, इसलिए उसके लिए भी हम क्षमा चाहते हैं, लेकिन वो भी अब आपका रेगुलर रहेगा और चाहते हैं कि लाइव आए तो आप लोगों के साथ इंटरेक्ट भी हो सके।
ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ से दोस्तों, और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। इन सब का pdf आपको मैं संडे को दूंगा, इसलिए घबराए नहीं। और अभी के लिए इतना ही, और मैं वीडियो 50 क्वेश्चन का अपलोड भी कर दूंगा आप लोग के लिए, उसके लिए भी आप बिल्कुल नहीं घबराएंगे। ठीक है, आपको रात में मिल जाएगा, रात में एक बार जगह रहेंगे तो आप लोग पढ़ लीजिएगा उसके 50 क्वेश्चन को भी आफ्टर 51। ठीक है, धन्यवाद दोस्तों।